तुमने Mixamo को तो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया होगा अपने कैरेक्टर को जल्दी से रिग करने के लिए, बट रिसेंटली actorcore रिल्यूजन ने अपना खुद का एक amazing free rigging tool launch किया है जो कि काफ़ी एडवांस है, काफ़ी अमेजिंग है। इस टूल की मदद से तुम किसी भी ह्यूमनॉइड कैरेक्टर को इजीली रिग कर सकते हो और ये Mixamo से काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। तो चलो इसे चेकआउट करते हैं। सबसे पहले हम इसकी वेबसाइट पर चले जाएंगे और इसे डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद ये इसका इंस्टॉलर है, इसे इंस्टॉल कर देते हैं। Next next easy peasy. Okay, तो ये ओपन हो चुका है AccuRIG। सबसे पहले हम यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करके इसे लॉगिन कर लेंगे। बहुत ही ईजी है, तुम बस यहाँ पर क्लिक कर दो और अपने जीमेल अकाउंट से तुम साइन इन कर सकते हो। तो चलो टेस्टिंग के लिए हम लोड कैरेक्टर करके देखते हैं कोई एक। तो ये इस AccuRIG का ही फोल्डर है, यहाँ पर इन्होंने कुछ कैरेक्टर दे रखे हैं। तो चलो इनमें से किसी को लोड करके देखते हैं। इसे ओपन करते हैं। इसका नाम है बियांका। तो ये इसमें ऐड हो चुका है कैरेक्टर। इसे हम टेस्टिंग के लिए रिग करके देखते हैं। ये AccuRIG का ही मॉडल है बियांका। तो एज यू कैन सी इसमें हम एकदम एक्यूरेटली इसे सेंटर में एडजस्ट कर सकते हैं और ये बहुत ईजी है। इसमें बस ये हमने इसका सेंटर पॉइंट सेट कर दिया, रिग बॉडी, और यहाँ पर ये थोड़ा सा वक्त लेगा। तो अब तुम देख सकते हो यहाँ पर इसने ये पॉइंट्स पूरी बॉडी पर ऐड कर दिया है और यहाँ पर साइड में काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं रोटेट वगैरह करने के लिए, पर इन सभी पर क्लिक करके तुम्हें ये, ये करने की जरूरत नहीं है। बस रोटेट Mouse ड्रैग इसके ऊपर सिलेक्ट कर दो। अगर तुम लेफ्ट क्लिक दबाते हो तो ये रोटेट करेगा। मिडिल Mouse बटन प्रेस करने से ये जूम इन जूम आउट करेगा और जो राइट क्लिक है तुम इससे ये ऐसे ड्रैग कर सकते हो। तो हर बार इन ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम इसे सेटिस्फाई हो तो तुम फोर्थ स्टेप की तरफ चल सकते हो जो कि है रिग हैंड पर। अगर तुम्हें लगता है कि कहीं पर कोई गड़बड़ हुई है तो तुम इसे एडजस्ट कर सकते हो इस तरह से, राइट। पर मुझे ये एकदम सही लग रहा है तो हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलेंगे जो कि है हैंड रिग। तो यहाँ पर रिग हैंड के ऊपर हम क्लिक कर देंगे और ये दोबारा से अपनी मैथमेटिकल कैलकुलेशन जो भी इसे करनी है वो कर लेगा और ये हाथों को रिग करेगा। और ये हमारा जो हाथ है वो रिग हो चुका है। तो जैसे कि तुम देख सकते हो इसने ऑटोमेटिकली यहाँ पर ये पॉइंट्स लगा दिए हैं जहाँ जहाँ पर इन्हें होना चाहिए। तो चलो इसके बाद हम राइट लेफ्ट हैंड को रिग करते हैं, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। ओके, तो इसके बाद आ जाता है फाइनलाइज कैरेक्टर, तो इसके ऊपर क्लिक कर देंगे और ये कैरेक्टर जो है हमारा रिग्ड हो जाएगा। फिलहाल अभी ये जो सॉफ्टवेयर है ये सिर्फ बॉडी को रिग करता है, पर मुझे ऐसा लगता है कि शायद फ्यूचर में ये फेशियल रिगिंग का भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पता नहीं, पर वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग होगा कि ये फेस को भी अगर रिग कर सके तो। और ये हमारा कैरेक्टर रिग हो चुका है और यहाँ पर तुम देख सकते हो साइड में काफ़ी सारे अलग अलग ये पोजेज दिए हुए हैं जहाँ से हम टेस्ट कर सकते हैं कि ये कैसा रिग हुआ है। तो अगर मैं हैंड पर क्लिक कर देता हूँ और ये देखो, तो ये अभी हम टेस्ट कर सकते हैं कि इसके हाथ कैसे रिग हुए हैं, क्या ये अच्छे से काम कर रहे हैं, क्या ये आपस में इंटरेक्ट तो नहीं कर रहे हैं। तो तुम यहाँ देख सकते हो काफ़ी अच्छे से इसने फिंगर्स को रिग कर दिया है। तो वैसे तो ये अच्छे से रिग हो चुका है, पर अगर तुम्हें लगता है कि इसमें कुछ प्रॉब्लम है जैसे कि जो इसके हाथ है वो ये बॉडी से काफ़ी नज़दीक मुझे लग रहे हैं, तो उसे मैं सिंपली यहाँ से ठीक कर सकता हूँ। यहाँ पर ये देख सकते हो, यहाँ पर हम किसी भी बॉडी पार्ट को ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ नीचे से हम उसे थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि ये जो हाथ है मुझे थोड़े से दूर चाहिए तो मैं इसे यहाँ से हल्का सा इसमें एडजस्ट कर सकता हूँ। एज यू कैन सी, ये ये तो मैंने कुछ ज़्यादा कर दिया, पर हाँ ऐसी छोटी छोटी एडजस्टमेंट्स तुम यहाँ से कर सकते हो। छोटी छोटी जो ये मिस्टेक्स है उसको हम यहाँ से ठीक कर सकते हैं। तो ये मुझे काफ़ी सही फीचर लगा इसका। ओके, तो ये मुझे सही लग रहा है एकदम। अब यहाँ पर तुम दो ऑप्शन देख सकते हो, एक है अपलोड टू actorcore और दूसरा है एक्सपोर्ट। जब हम एक्सपोर्ट पर क्लिक करते हैं तो हम इसे एफ वी एक्स में एक्सपोर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग सॉफ्टवेयर के नाम आ जाते हैं और ये है हमारा फेवरेट ब्लेंडर। इसे सेलेक्ट कर दिया। मैं एम्बेड करना चाहूँगा टेक्सचर को, मतलब जो एफ वी एफ जो एफ वी एक्स फाइल है ये उसी में टेक्सचर को सेव कर देगा, हमें अलग से फोल्डर नहीं चाहिए। तो सिंपली इसे हम एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देंगे और जैसे कि मैंने पहले कहा था कि एक्सपोर्ट करने के लिए लॉगिन होना ज़रूरी है, तो लॉगिन कर लेना। तो मैं इसे यहाँ डेस्कटॉप पर ही सेव कर देता हूँ, नाम कर देते हैं टेस्ट, और ये डेस्कटॉप पर सेव हो चुका है। पर अभी हम ये वाला ऑप्शन भी ट्राई करके देखते हैं, अपलोड टू actorcore क्या है। तो अपलोड टू actorcore पर क्लिक कर देंगे, ये actorcore पर जो वेबसाइट है ऑनलाइन ये उसके ऊपर अपलोड कर देगी। तो ये कैरेक्टर अपलोड हो गया है। तो चलो चलते हैं इनकी वेबसाइट पर। यहाँ पर क्लिक कर दूंगा मैं और ये हमारा ब्राउजर खुल जाएगा। तो ये आ गया है हमारा कैरेक्टर जो हमने अभी रिग किया था। और यहाँ पर तुम फ्री पे अगर क्लिक करोगे तो तुम देख सकते हो ये कुछ फ्री के थ्री डी मॉडल्स भी हमें देते हैं। फिलहाल मैं अपने वाले जो हमने रिग किया है उसी के साथ कंटिन्यू करूंगा। यहाँ पर ऊपर मोशन पर मैं क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि बहुत सारे मोशन कैप्चर फाइल्स है। एक चीज़ तुम नोटिस करोगे कि यहाँ पर ये जो मोशन कैप्चर फाइल्स हैं ये फ्री में नहीं दे रहे हैं। यहाँ पर मैं प्राइस को लो टू हाई सेट कर देता हूँ तो जितनी भी फ्री वाली है वो टॉप पर आ जाएंगी। तो इनके पास काफ़ी सारी फ्री मोशन कैप्चर फाइल्स भी हैं। तो अगर character rigging की मैं बात करूँ तो उसके लिए तो ये एकदम बेस्ट है, पर मोशन कैप्चर फाइल्स तुम्हें इसमें ज़्यादा फ्री में नहीं मिलेगी। ये वाला मोशन मैं अभी डाउनलोड कर लूँगा टेस्टिंग करने के लिए। तो फिलहाल मुझे सिर्फ मोशन ओनली चाहिए, तो मैं एक्सपोर्ट मोशन ओनली पर क्लिक कर दूंगा, नेक्स्ट कर देंगे और इसे डाउनलोड कर देते हैं हम ब्लेंडर के लिए। थर्टी एफ पी एस ठीक है, इसे कर देता हूँ मैं डाउनलोड। मैंने अपना जो कैरेक्टर था उसे ब्लेंडर के लिए एक्सपोर्ट कर दिया है। तो अभी हम ब्लेंडर में चलेंगे, पर ब्लेंडर में जाने से पहले हमें एक प्लगइन को डाउनलोड करना है। वो इसी की actorcore रिल्यूजन की प्लगइन है, सीसी ब्लेंडर टूल्स करके इसका नाम है। तो इसे हम डाउनलोड कर लेते हैं और हम यहाँ पर ये सोर्स फाइल वाली जिप फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। ये जो जिप फाइल हमने डाउनलोड की है इसे अनजिप नहीं करेंगे, इसे ऐसे ही रहने देंगे। प्लीज ब्लेंडर पर चले जाएंगे, एडिट पर चले जाएंगे, प्रेफरेंसेस पर चले जाएंगे, यहाँ पर एड ऑन पर क्लिक कर देंगे, इंस्टॉल कर देंगे। जो जिप फाइल हमने डाउनलोड की थी इसके ऊपर सिंपली इंस्टॉल एड ऑन पर क्लिक कर देंगे और ये इंस्टॉल हो जाएगी। मेक श्योर ये यहाँ पर ऐसा टिक मार्क बना हुआ है इसके ऊपर, और इसके बाद तुम सेव प्रेफरेंसेस कर सकते हो। तो अगर मैं एन प्रेस करता हूँ तो तुम यहाँ देख सकते हो ये दो नए टैब खुल गए हैं। हमें मतलब है इस वाले से सी सी आई सी पाइपलाइन।
यहाँ इंपोर्ट पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पर इंपोर्ट करेक्टर कर देंगे हम, जो भी हमने एक्सपोर्ट किया था AccuRIG से, ये कर दिया है। ये टेस्ट मैंने एक्सपोर्ट किया था वहाँ से, इसे मैं इंपोर्ट कर देता हूँ। ओके, तो ये हो गया है इंपोर्ट हमारा कैरेक्टर। उसके बाद मैं चला जाता हूँ यहाँ रिगिंग एंड एनिमेशन वाले टैब पर। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो रिगिफाई का ऑप्शन है, जो कि ब्लेंडर की एक इनबिल्ट प्लगइन है। और यहाँ पर एक एडवांस ऑप्शन भी है, जो तुम देख सकते हो फुल फेस रिग का यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। पर अभी तो जो हमारा कैरेक्टर है इसमें कोई भी फेस रिग नहीं है, तो हम इसे क्विक पर ही रहने देते हैं और रिगिफाई पर क्लिक कर देंगे। बूम, तुम देख सकते हो इसने पूरे कैरेक्टर का जो रिग है वो तैयार कर दिया है और ये अब एकदम रेडी है एनिमेट होने के लिए। तो ये जिप फाइल डाउनलोड हो गई है, इसके अंदर है हमारी डांस एनिमेशन, इसे निकाल देता हूँ बाहर। तो अब हम दोबारा से ब्लेंडर में चले जाएंगे, यहाँ पर इंपोर्ट एनिमेशन पर मैं क्लिक कर दूंगा और ये जो एनिमेशन अभी हमने डाउनलोड किया है इसे इंपोर्ट कर देंगे। तो ये एनिमेशन फाइल इंपोर्ट हो गई है। तो अगर मैं इसे प्ले करके देखता हूँ तो तुम देख सकते हो ये काम कर रही है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, अपना जो कैरेक्टर है इसे सिलेक्ट कर दिया और उसके बाद ये है, तो ये है वो फाइल जो अभी हमने डाउनलोड की है, ये है इसका एनिमेशन डाटा सोर्स एक्शन यहाँ पर लिखा हुआ है। तो अगर मैं प्रीव्यू रिटारगेट करता हूँ, ओके, तो तुम देख सकते हो ये जो हमने रिग किया है कैरेक्टर, ये एनिमेट करना स्टार्ट कर दिया है। ये देखो एकदम अच्छे से इसके ऊपर रिटारगेट हो गया है। फिलहाल मेरे पीसी में ये रियल टाइम में रिएक्ट नहीं कर रहा है, तुम देख सकते हो ये 17 FPS पर अभी काम कर रहा है, जबकि ये जो फाइल है ये 30 FPS की है। तो इसके लिए एक ट्रिक है मेरे पास, यहाँ पर मैं प्लेबैक पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं कर दूंगा फ्रेम ड्रॉपिंग पर क्लिक। तो ये क्या करता है कि जो फ्रेम्स है उन्हें ड्रॉप करता है और ये रियल टाइम में काम कर रहा है। अब हम्म, थोड़ी जिटरी सी एनिमेशन है क्योंकि ये फ्रेम को स्किप करके कर रहा है, पर हाँ ये एनिमेशन को देखने के लिए काफ़ी है। अगर मैं यहाँ टेक्सचर्ड व्यू पर चला जाता हूँ तो तुम देख सकते हो टेक्सचर भी अच्छे से काम कर रहे हैं। तो ये है AccuRIG, amazing free rigging tool for your humanoid like characters. ऐसी और वीडियोस के लिए ये वाली वीडियो देखो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलूंगा जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, सायोनारा।